पिछले एपिसोड के एंडिंग में हमें दिखाया गया था कि नाउन उन्हों के झूठ के वजह से, उसके अजीब बर्ताव के वजह से परेशान हो गई है और एपिसोड 18 की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि उन्होंने नाउन को मैसेज करता है कि अगर तुम्हें सच जानना है तो टेंपल आ जाओ। नाउन टेंपल पहुंचती है जहां उसे व्हाइट फ्लावर्स का बुके दिखता है कुछ फोटोज के सामने और ये फोटोज होती है उन्हों और उसकी फ्रेंड दाउन की और इस दाउन को हमने पहले के एपिसोड्स में इसी टेम्पल में देखा था। अब यहाँ हमें बताया तो नहीं जाता, लेकिन जिस तरह का सूट उन्होंने पहना है, जिस तरह से व्हाइट फ्लावर्स का बुके दाउन के सामने रखा गया है, उससे हम अज्यूम कर सकते हैं कि दाउन शायद जिंदा नहीं है, वो इस दुनिया में नहीं है। एनीवेज नाउन कंफ्यूज होती है इस सबसे और उतने में वहाँ उन्हों आ जाता है। उन्हों नाउन को बोलता है कि क्या तुम्हें याद है दो साल पहले जब तुम मेरे कॉलेज में गेस्ट लेक्चर देने आई थी तब हम पहली बार नहीं मिल रहे थे, हम पहले भी मिल चुके हैं, लेकिन तुम शायद इस बात को भूल गई हो। नाउन पूछते हैं कि तुम कहना क्या चाहते हो, तो उन्हों बोलता है कि तुम खुद सोचो, मैं तुम्हें एक हफ्ते का टाइम दे रहा हूँ, एक हफ्ते में तुम अपनी गलती एक्सेप्ट करो और पब्लिकली माफी मांगो। अब नाउन को पता नहीं होता कि उन्हों किस बारे में बात कर रहा है, पर जिस तरीके से उन्होंने उसे एक हफ्ते की डेडलाइन दी है उससे नाउन को पाँच साल पहले हुई कैंडल कंट्रोवर्सी के बारे में याद आता है। हमें फिर यहाँ पे पाँच साल पहले की स्टोरी दिखाई जाती है जब जेहा सेगे इंटरनेशनल की कैंडल्स लॉन्च करना चाहता था। जेहा ने भी उन्हों की तरह ही नाउन को उस वक्त एक हफ्ते की डेडलाइन दी थी कैंडल्स के परफेक्ट सेंट को ढूंढने के लिए और यहाँ ये बात क्लैरिफाई तो नहीं की जाती, पर उस वक्त शायद नाउन बहुत प्रेशर में थी क्योंकि उसे जेहा के सामने अच्छा प्रोजेक्ट रखना था, पर उसके लिए एक हफ्ते में आइडियाज ढूंढना मुश्किल हो गया था। इसलिए नाउन ने किसी छोटे कैंडल शॉप की आइडिया कॉपी की, जिसके बाद पूरी Seongsu मार्केटिंग एजेंसी कंट्रोवर्सी में फंस गई, जैसे कि हमें पहले के एपिसोड से पता है। हम फिर से अभी के टाइम में आते हैं जहां नाउन को टेम्पल में लगी हुई कैंडल्स दिखती है और उन्हों की बातों से वो अंदाजा लगा लेती है कि उन्हों शायद पाँच साल पहले की कैंडल कंट्रोवर्सी के बारे में माफी चाहता है, पर उसे ये समझ में नहीं आता कि उन्हों का इस हादसे से क्या रिलेशन है। यहाँ यूमी नाउन को कॉल करके बताती है कि मैंने तुम्हारे लिए एक दिलचस्प गिफ्ट तैयार किया है, पर नाउन उसकी बातों की तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं देती। और फिर हमें दिखाया जाता है कि Seongsu मार्केटिंग एजेंसी की वेबसाइट पे, ऑफिस के डिस्प्ले स्क्रीन्स पे और ऑफिस में काम करने वाले लोगों के फोन्स पे नाउन की एक अजीब सी एडिटेड तस्वीर आई होती है जिस पे लिखा होता है कि मैं नाउन के पास्ट को रिवील करने वाली हूँ। अगर आपको याद होगा तो एपिसोड पंद्रह में यूमी और नाम बात कर रहे थे और नाम ने यूमी को हान और उन्हों की डील के बारे में बताने से मना तो कर दिया था, पर अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि नाम खुद को रोक नहीं पाता और उसने यूमी को उसी वक्त डायरेक्टर हान और उन्हों की डील की कंडीशंस बता दी थी कि डायरेक्टर हान ने उन्हों को नाउन का प्रोजेक्ट खराब करने की ऑर्डर दी है और उसके बदले में वो उन्हों को पाँच साल पहले हुई कैंडल कंट्रोवर्सी का सच बताएगा।
ये इन्फॉर्मेशन मिलने पर यूमी ने फिर चुपके से उन्हों के घर की तलाशी की और उसे पाँच साल पहले के रिपोर्ट्स मिले, कैंडल कंट्रोवर्सी से रिलेटेड न्यूज़ आर्टिकल्स मिले और यूमी समझ जाती है कि क्योंकि नाउन ने इस प्रोजेक्ट पे काम किया था इसलिए उन्होंने नाउन से बदला लेना चाहता है और इसी मौके का फायदा यूमी उठा सकती है नाउन को नीचा दिखाने के लिए। यहाँ नाउन जब घर जाती है तो उसे दिखता है कि उन्होंने उसके कमरे में तहस नहस कर दी है, उसकी फाइल सारी इधर उधर रख दी है और नाउन को इन फाइल्स में उस कैंडल शॉप का फोटो दिखता है जिससे उसने पाँच साल पहले आइडिया चुराई थी और उसे याद आता है कि इस शॉप को पाँच साल पहले आग लग गई थी। आग के वजह से शॉप का बहुत नुकसान हुआ, किसी की जान भी इस आग में चली गई और नाउन जब शॉप में आउट ऑफ रिस्पेक्ट कुछ फूल रखने गई थी तब उसे पहली बार महसूस हुआ कि कुछ हाथों ने उसे पकड़ लिया है और ये हाथ उसे अंधेरे में खींचे जा रहे हैं। इसी हादसे के बाद से अंधेरे में नाउन को पैनिक अटैक्स आने लगे। यहाँ उन्हों और डायरेक्टर हान मिलते हैं और उन्हों बोलता है कि मैंने नाउन की एच क्यू मोटर्स की डील को खराब कर दिया है, अब तुम मुझे पाँच साल पहले का सच बताओ। हान कहता है कि कैंडल कंट्रोवर्सी में नाउन का ही हाथ था और हान उन्हों को कुछ देता है एज अ प्रूफ, पर हमें वो चीज़ क्या है वो यहाँ दिखाई नहीं जाती। हमें फिर यहाँ पे उन्हों की पाँच साल पहले की स्टोरी दिखाई जाती है। उन्हों और दाउन अच्छे दोस्त हुआ करते थे और दाउन हैंडीकैप थी, वो व्हीलचेयर का इस्तेमाल करती थी, पर उसने कभी इस कमजोरी को अपने रास्ते में नहीं आने दिया। उसे कैंडल्स बनाने का शौक था, वो बहुत टैलेंटेड थी, उसके पास हमेशा नई आइडियाज रहती थी, इसलिए उन्हों चाहता था कि दाउन की कैंडल्स की मार्केटिंग Seongsu मार्केटिंग एजेंसी करे ताकि और लोगों को दाउन का टैलेंट दिखे। पर दाउन सोचती थी कि बड़ी मार्केटिंग एजेंसी की मदद लेना मतलब अपनी आइडेंटिटी खोना है। रेप्यूटेशन और फेम में दाउन को कोई इंटरेस्ट नहीं था, अगर सिर्फ एक इंसान भी उसके कैंडल से प्यार करे तो वो उसके लिए काफी था। यहाँ यूमी नाउन से बात करने जाती है और हंसते हुए बोलती है कि क्या तुमने मेरा दिलचस्प एडिटेड फोटो वाला गिफ्ट देखा? ऑफिस के सारे लोग उसी के बारे में बात कर रहे हैं। मुझे तो बहुत मजा आ रहा है क्योंकि फाइनली तुम्हें तुम्हारे कर्मों का फल मिल रहा है। पाँच साल पहले मैंने उन्हों को कहीं देखा था पर मैं उसके बारे में भूल गई थी। किसे पता था कि पाँच साल पहले तुमने जो कैंडल्स की आइडिया चोरी की उसका बदला लेने उन्हों वापस आया है। नाउन कहती है कि याद रखो, मैं पहले डायरेक्टर हान को ख़त्म करूंगी और उसके बाद उसे साथ देने वाले लोगों को भी मैं कुचल दूंगी, तो तुम ज़रा संभाल के रहना। बाद में नाउन को पता चलता है कि एच क्यू मोटर्स के रीब्रांडिंग के बारे में आज डिसीजन लिया जाने वाला है, इसलिए वो ज़बरदस्ती इस मीटिंग में घुस जाती है और एच क्यू मोटर्स के ओनर को बोलती है कि मैं एक एक्सपर्ट हूँ और मुझे प्रेजेंटेशन देने का मौका मिलना चाहिए। ओनर बोलता है कि तुमने ही कहा था कि तुम एच क्यू मोटर्स की रीब्रांडिंग नहीं करना चाहती हो, इसलिए तुम्हारी कंपनी ने यानी Seongsu मार्केटिंग एजेंसी ने मुझे बताया कि कोई और हमारी रीब्रांडिंग के प्रोजेक्ट पे काम करने वाला है। कोई टैलेंटेड लड़का है तुम्हारी कंपनी में जिसने पिछले कुछ महीनों में बहुत सारे प्रोजेक्ट संभाले हैं। और नाउन हंसते हुए कहती है कि मेरे जैसा टैलेंटेड हमारे कंपनी में और कोई नहीं है। और उतने में वहाँ आ जाता है उन्हों। इसका मतलब डायरेक्टर हान की मदद से एच क्यू मोटर्स का प्रोजेक्ट उन्हों को मिल गया है। और नाउन इरिटेट होकर उन्हों को पूछती है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ऐसे बिहेव करने की। और उन्हों बोलता है कि तुमने अब तक तुम्हारी गलती एक्सेप्ट नहीं की है, क्या तुम फिर से ये प्रोजेक्ट भी मुझसे चोरी करोगी।
नाउन और उन्हों का सबके सामने झगड़ा होने लगता है और ओनर हैरान होकर पूछता है कि ये सब क्या चल रहा है, तुम दोनों Seongsu मार्केटिंग एजेंसी से ही हो, फिर भी तुम लड़ क्यों रहे हो? अचानक से उन्हों और नाउन के कानों में टेम्पल की घंटी की आवाज गूंजने लगती है, उनके सिर में जोरों से दर्द होने लगता है और कुछ सेकंड्स बाद उन्हों और नाउन सिर्फ एक दूसरे की तरफ देखते हैं और यहाँ ये सीन कट हो जाता है। यहाँ पर फिर हमें दिखाया जाता है कि डाउन टेम्पल में बैठकर बोलती है कि ये उन्हों और नाउन का आखिरी मौका है और यहाँ पर एपिसोड 18 खत्म हो जाता है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.